2025 में होने वाले BIHAR VIDHAN SABHA चुनाव के पहले RJD के बड़े नेता Shyam Rajak JDU में शामिल हो सकते हैं। बिहार सरकार के कई विभागों में मंत्री रह चुके Shyam Rajak RJD से नाराज चल रहे हैं। RJD ने न तो उन्हें लोकसभा चुनाव में टिकट दिया, न ही राज्यसभा भेजा और न ही विधान परिषद। RJD ने मनोज झा को दोबारा से राज्यसभा भेज दिया। Shyam Rajak की जाति धोबी समाज से मुन्नी रजक को विधान परिषद भेज दिया। चर्चा है कि RJD ने उन्हें आश्वासन के साथ लाया था, लेकिन उसे पूरा नहीं किया। चर्चा है कि Shyam Rajak फुलवाड़ी सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं। JDU चाहे तो वो अरुण मांझी की जगह उन्हें मौका दे सकती है। Shyam Rajak की मुलाकात कुछ दिनों पहले nitish kumar से भी हुई है। हालांकि Shyam Rajak ने मुलाकात गुप्त तरीके से की थी। JDU में जाने की संभावना से जुड़े सवाल पर भी उन्होंने बोलने से इनकार कर दिया। हालांकि RJD के प्रति उनकी नाराजगी साफ नजर आ रही थी। Shyam Rajak अगस्त 2020 में उद्योग मंत्री का पद छोड़ने वाले थे। इससे पहले ही JDU ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया। JDU के तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष Bashistha Narain Singh ने उन्हें पार्टी की प्राथमिकता सदस्यता से निष्कासित कर दिया। और बता दें कि Shyam Rajak का विधानसभा क्षेत्र फुलवारी शरीफ रहा है। 2020 में वो चुनाव से पहले RJD के साथ गए थे, तब उम्मीद थी कि उन्हें विधानसभा चुनाव का टिकट दिया जाएगा। यह टिकट माले के हिस्से में चली गई। माले ने गोपाल रविदास को प्रत्याशी बनाया और वो चुनाव भी जीत गए। 2024 में लोकसभा चुनाव के समय Shyam Rajak समस्तीपुर सुरक्षित सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन महागठबंधन में यह सीट कांग्रेस के हिस्से में चली गई। JDU के वरिष्ठ नेता महेश्वर हजारी के बेटे सनी हजारी को कांग्रेस ने मैदान में उतारा। हालांकि लोजपा रामविलास के उम्मीदवार और JDU नेता अशोक चौधरी की बेटी Shambhavi Chaudhary यहां से चुनाव जीत गईं। 2023 में Shyam Rajak ने धोबी समाज की ताकत दिखाने के लिए पटना में मिलर हाई स्कूल ग्राउंड में बड़े स्तर पर धोबी महासभा का आयोजन किया था। हालांकि इसका कोई असर नहीं हुआ। RJD ने उन्हें लोकसभा का टिकट नहीं दिया। Shyam Rajak विवादों में भी रहे हैं। अक्टूबर 2022 में जब RJD की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक दिल्ली में हो रही थी, तब एक ऑडियो वायरल हुआ था। उसमें श्याम लालू प्रसाद के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav पर कुछ टिप्पणी कर रहे थे। मामला इतना गर्माया कि Tej Pratap बैठक से बाहर निकल गए थे। कहा था कि Shyam Rajak ने उन्हें गाली दी है। उन्होंने यहां तक कहा था कि Shyam Rajak को औकात बता देंगे। Tej Pratap की तलखी के बाद Shyam Rajak बेहोश हो गए थे और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा था। और Tej Pratap के आरोपों पर Shyam Rajak ने इतना ही कहा था कि Lalu Yadav उनके नेता हैं, उनकी पार्टी है, वो चाहेंगे तो रहेंगे, नहीं चाहेंगे तो RJD छोड़ देंगे। Shyam Rajak ने आगे कहा था कि एक शक्तिशाली व्यक्ति को कुछ भी कहने का अधिकार है। समर्थ के होत ना कोई दोष गुसाई, मैं दलित समुदाय से हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता, कह सकता। एक दलित बंधुआ मजदूर होता है।
Shyam Rajak की पत्नी अलका रजक की सेहत खराब चल रही है, वो डायलिसिस पर है। इस कारण से Shyam Rajak पारिवारिक परेशानियों का सामना भी कर रहे हैं। इसके बावजूद RJD की कई महत्वपूर्ण बैठकों में वो एक्टिव रहे, लेकिन अब उनका सब्र का बांध जैसे टूट रहा है। ऐसे में उनके JDU में वापस जाने की चर्चाएं जोर पकड़ रही है।